हेलो फ्रेंड्स, वेल्कम टो अवर यूटूब चैनल आसान राफो यू दूर होता है, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि गनेश जी की आराधना किस दिन और किस विधी से करें कि आपको गनेश जी का अशिरवात प्राप्त हो सके, दोस्तों गनेश जी सभी सुखों को देने वाले हैं और सभी देवों में प्रतम पूज्य हैं, नित्य प्रात नहीं की जाती है, लेकिन बुधवार का दिन विशेश रूप से गनेश जी को समर्पित है, इस दिन अगर आप कुछ विशेश उपाई करते हैं, तो आपको गनेश जी का असिरवात प्राप्त होता है, बुधवार को की गई गनेश जी की पूजा सिग्र फलदाई होती है, बुधवार के दिन प्रातकाल उठकर अपने नित्य कर्मों से निरत होकर स्नानादी कर लें, इसके बाद मनहीमन गनेश जी का ध्यान करें, फिर पूजा स्थल पर पूर्व या उत्तर दिसा की और मुह करके आसन पर बैठ जाएं, इसके बाद एक साप चौकी पर गनेश ज पूजा में श्री गनेश जी को लाल सिंदूर का तिलक अवश्य करें, शिंदूर गनेश जी को बहुत अधिक प्रिय है, अगर आप खासकर बुधवार के दिन गनेश जी को लाल सिंदूर अर्पित करते हैं, तो इससे गनेश जी जल्द प्रसंद होकर आपकी सभी मनों का पूरा करते हैं, गनेश जी को लड़ू और मोदक का भोग लगाना चाहिए, क्योंकि स्री गनेश जी को लड़ू और मोदक बहत प्रिय हैं, गनेश जी को हर बुधवार के दिन दुर्वा जरूर अर्पित करें, अगर आप परते बुधवार के दिन गनेश जी को 21 की माला अर्पित करते हैं तो भगवान गणेजी के आसिरवाज से आपके धन्धान के भंडार भर जाते हैं बुद्वार के दिन गणपती पपा को गुड या गुड के लड़ू, मुम के लड़ू व धनिये का भोग अर्पित करने से प्रसन्न हो जाते हैं और व्यक्ति की सभ होता है बुद्वार के दिन पूजा के समय आपको गणपती अथर्व शीर्ष का पाट करना चाहिए इसके प्रभाव से मनोकामनाय पूर्ण होती हैं और कारियों में सपलता मिलती है बुद्वार की पूजा में हरे रंग का अधिक से अधिक इस्तमाल करें पूजा के अंत म स्वभाग्य आवश्य बढ़ेगा और आपको कारियों में विजय प्राप्त होगी ओम गणिशा आयन में